दोस्तों, यदि आप उत्तर प्रदेश में अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा निकलने वाली भर्तियों को भरना चाहते हैं तो आपको इसमें वन टाइम registration कराना होगा। उसके लिए आपको गूगल में U P triple S C dot G O V dot in पर टाइप करना है और इस साइट पर आ जाना है। उसके बाद आपको सबसे ऊपर ही दिखाई देगा वो U P S C one time registration हेतु लॉगिन या क्लिक करें, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप ई परीक्षा वाले साइट पर आ जाएंगे। तो सबसे पहले registration के लिए आपको एक वैलिड ईमेल आईडी चाहिए होगा, mobile नंबर, आधार नंबर और पर्सनल डिटेल चाहिए होगा। उसके बाद ही आपका जो डिटेल है वो ई लॉकर जनरेट के माध्यम से आप इसमें कर सकते हो। जब आप पेज को स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ रजिस्टर्ड नाउ का ऑप्शन दिखाई देगा। आपको यहाँ रजिस्टर्ड नाउ पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। आप इसको ध्यान से पढ़ सकते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें हमें इसमें रजिस्टर्ड करने के लिए चाहिए। तो यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है, थ्रो ई फॉर्म और थ्रो रजिस्टर registration नंबर। यदि आपने registration नंबर पहले से है आपका तो आप सेकंड ऑप्शन का चूज़ कर सकते हैं, और थ्रो ई फॉर्म यदि करते हैं तो आप थ्रो ई फॉर्म ही चलो चूज़ कर लेंगे। फिर आपको यहाँ अपना ईमेल आईडी और mobile नंबर डाल के और आधार के सिक्स डिजिट नंबर डालना है। फिर applicant personal number, first name, यदि मिडिल नेम है तो मिडिल नेम डालेंगे, लास्ट नेम आपको डालना पड़ेगा। फिर आपको जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, डेट ऑफ बर्थ इसी फॉर्मेट में आपको सेलेक्ट कर लेना है। डोमिसाइल में आप किसी भी स्टेट के हैं तो आप जिस भी स्टेट का आपका डोमिसाइल है उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद फिर आप कैटेगरी सेलेक्ट कर लेंगे, आप कौन सी कैटेगरी में आते हैं। उसके बाद applicant father number, middle name, last name, applicant mother number, sorry mother name और मिडिल नेम, लास्ट नेम डालने के बाद आपको यहाँ पे जो कैप्चा दिखाई दे रहा है वो कैप्चा यहाँ पे डाल के रजिस्टर्ड नाउ पे क्लिक करना होगा। फिर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस इंटरफेस आएगा जिसमें लिखा होगा your detail are submitted successfully under OTR process. आपको यहाँ क्लिक here to login पे क्लिक करना होगा। फिर आपके सामने लॉगिन के लिए तीन ऑप्शन आएंगे, या तो आप mobile नंबर सेलेक्ट कर लीजिए, या फिर ईमेल आईडी, या फिर ई लॉकर। तो हम यहाँ mobile नंबर सेलेक्ट कर लेंगे। आपको यहाँ mobile नंबर डालना होगा। फिर उस mobile नंबर पे आपको गेट ओटीपी करने पे एक ओटीपी आपको डालना पड़ेगा। फिर आपको यहाँ पे नीचे एक कैप्चा कोड, वेरिफिकेशन कोड दिखाई दे रहा है, यहाँ पे उस वेरिफिकेशन कोड को डाल के लॉगिन ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। फिर आपके सामने कुछ इस तरह का मैसेज आएगा जिसमें लिखा होगा creation of login password, you are creating login password, अर्थात आपका लॉगिन पासवर्ड बन चुका है। आपकी ईमेल आईडी शो होगी और mobile नंबर शो होगा। आप जब पेज को थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ टाइप न्यू पासवर्ड, आपको यहाँ न्यू पासवर्ड बनाने के लिए पूछा जाएगा। आपको दो बार अपना पासवर्ड यहाँ खुद क्रिएट करना है। फिर आपको यहाँ वेरिफिकेशन कोड या कैप्चा यहाँ पर डालना है और इसको सबमिट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। पासवर्ड बनाते समय आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि कम से कम आठ से पंद्रह करेक्टर के बीच में आपको पासवर्ड बनाना है, जिस जो अल्फा न्यूमेरिक होना चाहिए, जिसमें at the rate of one two three four, A B C D, L small letter और कैपिटल लेटर दोनों का ही आप यूज़ करना होगा।
यदि आपने पासवर्ड सही से क्रिएट कर लिया तो आपके सामने कुछ इस तरीके का मैसेज आएगा, पासवर्ड क्रिएटेड सक्सेसफुली। फिर आपको click here to login first time में क्लिक करना होगा। आप फिर वन टाइम registration वाले पेज पे पहुंच जाएंगे। आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे लॉगिन ऑप्शन आएगा। लॉगिन ऑप्शन में आपके पास ऑप्शन है थ्रो ओटीपी कोड, यदि आप ओटीपी के द्वारा लॉगिन करना चाहते हैं, थ्रो पासवर्ड, तो हम अभी, हमने अभी भी पासवर्ड बनाया तो हम थ्रो पासवर्ड ही रहने देंगे। फिर आपको यहाँ mobile नंबर और ईमेल आईडी आप यहाँ से कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर आपको अपना mobile नंबर यहाँ डालना है और जो पासवर्ड अभी आपने क्रिएट किया था, पासवर्ड डालने के बाद ये जो वेरिफिकेशन कोड आपको दिखाई दे रहा है T R two J three, ये वेरिफिकेशन कोड यहाँ पर डालने के बाद यहाँ आपको लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। फिर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा जहां आपको ओटीपी के द्वारा ईमेल आईडी और mobile नंबर वेरीफाई करना होगा। यदि आप ईमेल आईडी और mobile नंबर वेरीफाई नहीं करा पाए, नहीं कराएंगे तो आपका ओटीआर प्रोसेस इनकम्प्लीट रह जाएगा। तो आपको ईमेल आईडी और mobile नंबर पे टैप करके आपको ओटीपी मंगा लेना है। फिर उस ईमेल आईडी को, ईमेल आईडी में आए ओटीपी को आपको डाल के प्रोसेस को कंप्लीट कर लेना है। दोस्तों उसके बाद आप ओटीआर ई लॉकर के अंदर प्रवेश कर जाएंगे। यहाँ पे आपको कई सारी डिटेल डालना होगा, आप इसको mobile से ही कर सकते हैं, जैसे personal detail, other detail, communication detail, qualification detail, experience detail यदि आपके पास है, फोटो एंड सिग्नेचर आपको अपलोड करने होंगे और अपलोड डॉक्यूमेंट आपको करना होगा। तो आप जो नीचे भी पर्सनल डिटेल दे रखा है आप उसको देख लेंगे। देखने के बाद आपको जब पेज नीचे करेंगे तो यहाँ पे आपको चूज़ करना होगा बेसिक क्वालिफिकेशन, जैसे आपने अगर हाई स्कूल कर रखा है तो हाई स्कूल में टिक कर देंगे और इंटर कर रखा है तो इंटर में टिक कर देंगे। फिर आपको यहाँ सेलेक्ट बोर्ड करना होगा। आपने जिन भी बोर्ड से आपने हाई स्कूल या इंटर किया होगा यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद फिर आपको यहाँ पे ईयर सेलेक्ट करना होगा, कौन से ईयर में आपने किया है। फिर आपको हाई स्कूल और इंटर का रोल नंबर डाल के यहाँ पे सबमिट डिटेल पे आपको क्लिक करना होगा। दोस्तों यदि पहली बार आप हमारे चैनल में आए हो तो आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE जरूर करें, क्योंकि आपको हमारे चैनल पे आपसे रिलेटेड कई सारे ऐसे वीडियो मिलते रहेंगे। तो अब बात करते हैं अदर, अदर डिटेल के बारे में। पर्सनल डिटेल भरने के बाद आपको अदर डिटेल भरना पड़ेगा, जिसमें आपको सिटीजनशिप में आपको यहाँ सिटीजन ऑफ इंडिया सेलेक्ट करना है। मैरिटल स्टेटस में आप यहाँ मैरिड है तो मैरिड, अदरवाइज अनमेरिड सेलेक्ट कर सकते हैं। होम डिस्ट्रिक्ट यहाँ सेलेक्ट करना होगा आपको, आप अपना होम डिस्ट्रिक्ट जो भी आपने स्टेट सेलेक्ट किया होगा उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। Are U D F F यदि आप फ्रीडम फाइटर है तो येस कर सकते हैं, अदरवाइज नो कर सकते हैं। फिर आपको गवर्नमेंट एम्प्लॉय की डिटेल आपको डालना पड़ेगा। यदि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो आपको येस डालना पड़ेगा, अदरवाइज आप यहाँ नो डाल देंगे। यदि आप येस डालेंगे तो यहाँ पे सर्विस ड्यूरेशन भी आपको डालना पड़ेगा कि कब से कब तक आप कहाँ कहाँ सर्विस कर रहे हैं। यदि आप एक्स आर्मी में रह चुके हैं तो आपको यहाँ येस करना पड़ेगा, अदरवाइज आप नो कर सकते हैं। यदि आप येस करेंगे तो आपसे उससे रिलेटेड कई सारी चीज़ें और भी आपको भरनी पड़ेंगी। फिर यहाँ पे economically, economically weaker section E W S certificate या डिटेल आप यहाँ डाल सकते हैं। यदि आपके पास ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट है तो सर्टिफिकेट नंबर और इशूइंग अथॉरिटी नेम, किस अथॉरिटी से इशू हुआ है, और ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट का जो डेट होता है वो आपको डालना पड़ेगा।
फिर आपको दिव्यांग डिटेल में आपको यदि आप दिव्यांग है, विकलांग है तो आपको यहाँ यस करना है, अदरवाइज़ आपको नो करना है। और यदि आप यस करते हैं तो आपको कई सारी चीज़ें यहाँ और भी भरनी पड़ेंगी, जैसे you have any physically problem, कौन सा प्रॉब्लम है ये सब आपको डालना पड़ेगा, अदरवाइज़ इसको आप छोड़ छोड़ सकते हैं। फिर स्किल प्लेयर में आप यदि प्लेयर है, यदि आपके पास सर्टिफिकेट है स्किल प्लेयर का, कुशल प्लेयर का, तो यस कर सकते हैं, अदरवाइज़ यहाँ नो कर देंगे। फिर आपके पास यदि एनसीसी का सर्टिफिकेट है तो आप यस कर देंगे। और उसके बाद फिर लेवल ऑफ एनसीसी आपने कौन से लेवल किया है, A level, B level, C level, वो यहाँ आप सेलेक्ट कर लेंगे। फिर आपको सेव ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। कम्युनिकेशन डिटेल में आपको कई सारी चीज़ें डालना पड़ेगा, जैसे आप यहाँ अल्टरनेटिव mobile नंबर, दूसरा mobile नंबर डाल सकते हैं, दूसरा ईमेल आईडी भी डाल सकते हैं। उसके बाद परमानेंट एड्रेस डालेंगे, तहसील आपका कौन सा है, अर्बन या रूरल। यदि आप शहरी क्षेत्रों से आते हैं तो अर्बन चूज़ करेंगे, यदि ग्रामीण से आते हैं तो यहाँ रूरल चूज़ करेंगे। फिर आपको यहाँ विलेज नेम सर्च करना है, डाल देना है। फिर न्याय पंचायत या ग्राम पंचायत कौन सा है, ब्लॉक जो नेम है वो आपको सिलेक्ट कर देना है या लिख लेना है। और उसके बाद पुलिस स्टेशन कौन सा है, हाउस नंबर कौन सा है, ये आपको वोटर आईडी कार्ड में मिल जाएगा। और केयर अप करके या मैक्सिमम फिफ्टी करेक्टर्स में आप ये सब लिख सकते हैं एड्रेस जो आपको वोटर आईडी कार्ड में मिल जाएगा। फिर आपको यहाँ पिन पिन कोड डालना होगा। डालने के बाद फिर जो पत्र व्यवहार का जो पता है आप उसको सेम कर सकते हैं, same as a permanent address यहाँ आप टिक कर देंगे तो जो है जो भी आपका एड्रेस होगा परमानेंट वही कॉरेस्पॉन्डेंट एड्रेस में भी आपका वही सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है और सबमिट डिटेल पे क्लिक करना होगा। दोस्तों डिटेल डालने के बाद यदि सेव ऑप्शन नहीं आ रहा है या सेव नहीं हो रहा है तो आप एक बार पीछे वाले बटन जैसे अदर डिटेल या कम्युनिकेशन डिटेल में जब टैप करेंगे तो ऑटोमेटिक वो सेव हो जाएगा। तो अब बात करते हैं कम्युनिकेशन सॉरी क्वालिफिकेशन डिटेल में क्या करना होगा। क्वालिफिकेशन डिटेल में आपको एकेडमिक क्वालिफिकेशन, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन और वोकेशनल क्वालिफिकेशन आप डाल सकते हैं। तो हम यहाँ एक क्वालिफिकेशन आपको दिखाते हैं कि जैसे हाई स्कूल का हमें डालना है तो यहाँ हाई स्कूल आपको सेलेक्ट कर लेंगे। हाई स्कूल आपके पास कौन सा था, साइंस था, आर्ट्स था, आपने कौन से बोर्ड से किया, उत्तराखंड या जो भी बोर्ड से किया हो आप यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पे कुछ सेलेक्ट करने का ऑप्शन है, कुछ में आपको टाइप करना पड़ेगा। जैसे आपको यहाँ पे स्कूल, जिस स्कूल से आपने हाई स्कूल किया होगा वहाँ टाइप करना पड़ेगा। ईयर ऑफ पासिंग आपको सर्टिफिकेट में मिल जाएगा। जो रेड स्टार वाले हैं वो आपको लिखना ही पड़ेगा, उसको आपको भरना ही पड़ेगा। फिर ईयर ऑफ एडमिशन, जो आपने पासिंग ईयर है उससे ठीक दो साल पहले ही आप एडमिशन दिखा सकते हैं, क्योंकि 2006 में यदि आप हाई स्कूल कर रहे हैं तो 2004 में कम से कम नवी में आपने एडमिशन लिया होगा, तो चार पाँच में नवी किया होगा और पाँच छः में आपने हाई स्कूल किया होगा। इस तरीके से आप हिसाब कर लीजिएगा। फिर कोर्स आपका कौन सा था, एक साल का था आपका हाई स्कूल। और इवेल्यूशन टाइप में आपको मार्क्स आपको कैसे मिले हैं, जैसे आपने परसेंटेज, जैसे अभी सी बी एस ई में ग्रेड वगैरह मिलता है तो आपको यहाँ पे मार्क्स या जो भी था आपको सेलेक्ट कर लेना है। मैक्सिमम मार्क्स आपके कितने थे, 600 थे, 500 था। डिवीज़न कौन सा है, परसेंटेज यहाँ ऑटोमेटिक कैलकुलेशन हो जाएगा। ऑब्टेन मार्क आपको लिखना पड़ेगा। फिर आपको सर्टिफिकेट का जो रोल नंबर है वो लिखना पड़ेगा और सर्टिफिकेट नंबर ये आपके जो सनद होता है सनद में आपको दिखाई देगा। फिर आपको यहाँ जो है ऐड क्वालिफिकेशन में टैप करना होगा। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल में पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिएगा, क्योंकि एक वीडियो को बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो आगे बढ़ते हैं। आगे जो है एक्सपीरियंस डिटेल आपको भरना है। एक्सपीरियंस डिटेल में यदि आप कोई एम्प्लॉय है, जैसे आप central government, state government, private government, यदि कोई एम्प्लॉय है तो आपके लिए ये आपको ये भरना पड़ेगा, जो भी इसमें मैंडेटरी चीज़ है। यदि आप एक बेरोजगार युवक हैं या युवती है तो आपको यहाँ कुछ नहीं भरना है, आपको यहाँ सेव ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और ओके पे क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। दोस्तों, उसके बाद फ़ोटो और सिग्नेचर आपको अपलोड करना है। फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए आपकी जो फ़ोटो है वो पाँच सेंटीमीटर और छः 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 सेंटीमीटर लंबाई और चौड़ी होनी चाहिए और जो सिग्नेचर है वो इस तरीके का होना चाहिए जिसमें आपको पूरा नाम उसमें दिखाई दे। इसकी फ़ोटो खींच के आप उसकी स्कैन करके आपको पहले से रखना पड़ेगा। फिर आपको सेलेक्ट ए फ़ोटो कलर्ड फ़ोटो में आपको टैप करना होगा। फिर आपको ब्राउज में टैप करना होगा। फिर जहाँ भी आपका फ़ोटो रखा होगा उस फ़ोटो को आपको सेलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट करने के बाद फिर आपको कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। दोस्तों, ये सारा काम आप मोबाइल से ही कर सकते हैं, बस मोबाइल से थोड़ा टाइम लगता है। आपको फ़ोटो यहाँ पे यहाँ पे लाना पड़ेगा और जो साइज़ इसमें दे रखा है उसको सेट करना पड़ेगा। और सेट करने के बाद आप देख सकते हैं इतना फ़ोटो आपको दिखाई देगा। फिर आपको यहाँ क्रॉप ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, आपको यहाँ क्रॉप पे टैप करना होगा और क्रॉप के टैप करने के बाद फिर ये फ़ोटो आपको इस तरीके दिखाई देगा। फिर आपको सेव फोटो डाटा पे टैप करना होगा। इस तरीके से आप फ़ोटो को और सिग्नेचर दोनों को जो है अपलोड कर सकते हो। दोस्तों, फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड हो चुका है, लेकिन फिर भी आप देख सकते हो यहाँ क्रॉस का चिन्ह लगा है। तो इस तरीके की प्रॉब्लम यदि आपको आ रही है तो आपको किसी भी पीछे के टैब में टैप कर देना है। जैसे मैंने शैक्षिक विवरण में टैप कर दिया है और उसके बाद फिर आपको फ़ोटो एंड सिग्नेचर पर टैप कर देना है। तो आप देखेंगे कि जो है फ़ोटो और जो सिग्नेचर वाला ऑप्शन है वो आपका ब्लू टिक हो चुका है, इसका मतलब ये ओके हो चुका है। और एक्सपीरियंस एंड डिटेल, चूँकि हमने कुछ एक्सपीरियंस भरा नहीं था तो यहाँ पे रेडी दिखा रहा है। उसके बाद आपको अपलोड डॉक्यूमेंट पे टैप करना है। दोस्तों, अपलोड डॉक्यूमेंट में आपको personal document, qualification related document, address related document और एक्सपीरियंस रिलेटेड डॉक्यूमेंट सब डालने होंगे। तो यहाँ पे मैं एक ले ले रहा हूँ क्वालिफिकेशन डिटेल, जहाँ आपको एकेडमिक क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करके हाई स्कूल सेलेक्ट कर लेना है और मैट्रिकुलेशन और डॉक्यूमेंट टाइप में आपको मार्कशीट या फिर सर्टिफिकेट जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं सेलेक्ट करके आपको बोर्ड सेलेक्ट करना है, आपने कौन से बोर्ड से हाई स्कूल किया था, फिर कौन से कॉलेज से किया था, फिर आपको सर्टिफिकेट नंबर डाल देना है और जिस सर्टिफिकेट में या मार्कशीट में जो भी जिस डेट से आपको आपको मार्कशीट मिली है वो डेट आपको डाल के या चूज़ फाइल ऑप्शन में चूज़ करके जहाँ पे आपने फाइल रखा है तो पीडीएफ फॉर्म में है ढाई सौ के भी से कम का होना चाहिए, आप चूज़ कर लेंगे। फिर आपको सेव ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। तो दोस्तों, इस तरीके से आपको सारे डॉक्यूमेंट जो पर्सनल से लेके एक्सपीरियंस रिलेटेड तक जो भी डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है वो अपलोड कर लीजिएगा। आपको वन टाइम में मेहनत करनी पड़ेगी। उसके बाद जो भी यूपी में समूह गौ की ग्रुप सी की वैकेंसीज आएगी उसमें आपको घर बैठे ही आप इसको भर सकते हो। उसके बाद आपको ये अपनी आईडी से लॉग आउट करना है। उसके लिए आपको जो ऊपर तीन लकीरें दिख रही है वहाँ पे आपको टैप करना होगा। टैप करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं लॉग आउट का ऑप्शन है, यहाँ पे आप लॉग आउट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप घर बैठे जो है किस तरीके से ओटीआर फॉर्म को भर सकते हैं मोबाइल के द्वारा। अपना फ्रेंड, आज का वीडियो वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और अपनों का भी ख्याल रखिए। धन्यवाद।